नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। आज से लगभग चार पांच दिन पहले एक बड़ी खबर सामने आई थी जब italy के द्वारा ऑफिशियली अनाउंस किया गया था कि वो चाइना का जो flagship belt and road initiative है उसमें से अपने आप को एग्जिट करवा रहे हैं। ये काफ़ी एक्सपेक्टेड लाइंस पे हुआ था because जब से italy की नई पीएम जॉर्जिया मेलोनी, इन्होंने बेसिकली यहाँ पे सत्ता को संभाला था, इन्होंने पहले से ही अनाउंस कर दिया था कि वह ऐसा करने वाली है और अब ऑफिशियली italy के द्वारा ये कर भी दिया गया था। लेकिन हमें एक अनएक्सपेक्टेड चीज देखने को मिली और वो ये थी कि उसके कुछ ही दिनों के बाद चाइना के जो फॉरेन मिनिस्ट्री स्पोक्स पर्सन है उनके द्वारा ये चेतावनी दी गई against the smearing of the mega initiative. As Italy leaves BRI, China की फॉरेन मिनिस्ट्री ने चेतावनी दी कि जो ये कंट्रीज के द्वारा bri को छोड़ा जा रहा है ये बेसिकली bri की जो रेप्यूटेशन है इसको खराब करने का प्रयास कर रही हैं। लेकिन इन सभी के बीच में एक्सपर्ट्स का अब ये मानना है कि अब जो रास्ता है वो india के लिए काफ़ी हद तक ओपन हो चुका है, सो that India जो है अपना India यूरोप Corridor को ऑपरेशनलाइज कर सकें। आप लोग यहां पर देख पाएंगे ये वाली खबर भी सामने आई है, Italy's Belt and Road blues highlight hopes for the India Europe corridor. जो आपको याद करवा दूं, आज से लगभग दो तीन महीने पहले की बात है, india के द्वारा एक नया इकोनॉमिक कॉरिडोर था जिसको कि ऑपरेशनलाइज करने की बात करी गई थी, जिसको आईमेक कहा गया था। इस कॉरिडोर का फुल फॉर्म था India Middle East Europe corridor, जिसको कि india में जब जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ था उस टाइम पे इसका प्रस्ताव सामने रखा गया था और बहुत सारे देशों ने इस प्रस्ताव को हैप्पीली एक्सेप्ट भी किया था। अब एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि because क्योंकि कंट्रीज चाइना को छोड़ रही हैं तो india का जो आईमेक प्रस्तावित कॉरिडोर था इसके, इसको लेकर जो होप्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। इसी चीज़ के बारे में हम लोग डिटेल में बातचीत करेंगे कि एग्जैक्टली india के लिए कैसे ये फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, इसमें क्या-क्या चैलेंजेस आ सकते हैं उसके बारे में जिक्र भी किया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो दोस्तों, Unacademy आपके लिए लेकर आया है अपने offline centres in Delhi, Karol Bagh and Mukherjee Nagar. अगर आपने इन सेंटर्स को जाकर के विजिट नहीं किया है, अभी जाइए विजिट कीजिए और अपनी क्वेरीज को इन सेंटर्स में जाकर के रिजॉल्व करवा सकते हैं। अगर आप नहीं विजिट कर सकते हैं किसी भी कारण से तो यहाँ पर दिया गया क्यूआर कोड है, इसको स्कैन भी कर सकते हैं और उसके माध्यम से भी अपनी क्वेरीज को सॉल्व करवा सकते हैं। गूगल फॉर्म आपको आएगा, उसको भर के हमारी टीम आपको रीच आउट कर लेगी। ऑल्सो पंद्रह दिसंबर तक एक बड़ा ऑफर चल रहा है जिसमें आपको फोर्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा ऑन the market rates. चाहें तो आप इसमें जाकर के एनरोलमेंट भी ले सकते हैं। ऑल्सो अ, मैं और आ रहा हूं अलॉन्ग विद शुभेंद्र सर पंद्रह दिसंबर को साढ़े छः बजे, जिसमें कि हम लोग आपके साथ करोलबाग वाले सेंटर में मुलाकात करेंगे और आपकी जो भी डाउट्स हैं at the beginning of the journey, जो भी आपको दिक्कतें आती हैं, आप यहाँ पर इस सेंटर में आकर के अपनी डाउट्स को सॉल्व करवा सकते हैं। सो प्लीज़ अपने कैलेंडर्स को मार्क करना मत भूलिएगा। All right, so very quickly remind करवा दूं, पांच दिन पुरानी खबर है, belt and road, Italy pulls out of the flagship Chinese project. जैसा कि मैंने बताया, यहाँ की जो नई पीएम है इन्होंने पहले ही बोल दिया था कि हम लोग इसको छोड़ने वाले हैं और इन्होंने ऑफिशियली इसको छोड़ भी दिया है। आपको अगेन बताना चाहूँगा कि Italy was the only G seven country जिसने कि चाइना के इस इनिशिएटिव को ज्वाइन किया था। इनफैक्ट बाकी जो देश थे जी सेवन में वो इस चीज़ के समर्थन में नहीं थे, लेकिन italy ने फिर भी ज्वाइन किया था दो हज़ार उन्नीस में। और अब Italy is the only western nation जिसने ज्वाइन करने के बाद इसको यहाँ पे ऑफिशियली छोड़ भी दिया है। ये आप यहाँ पे देख पाएंगे, दिस इज दी प्लान जो कि चाइना के द्वारा सामने रखा गया था। ये जो हरे रंग वाली रेखा है ये बेसिकली इनका मैरीटाइम रोड वाला प्रोजेक्ट है और ये जो येलो रंग वाली डॉटेड रेखा है ये बेसिकली इनका जो इकोनॉमिक बेल्ट है जो कि ऑन लैंड चलती है। तो ये यहाँ पर italy के साथ कनेक्शन इनका यहाँ कहीं पे देखने को मिलता था, लेकिन अब italy ने ऑफिशियली अपने आप को इसमें से निकलवा लिया है। उसके बाद चाइना के द्वारा चेतावनी दी गई कि आपने ऐसा करके सही नहीं किया। इनके जो स्पोक्स पर्सन के द्वारा बात कही गई वो आपके सामने बोल रहा हूं। China firmly opposes smearing and undermining of cooperation on the joint construction of the belt and road. इन्होंने बल्कि साथ में ये भी कहा, we also oppose confrontation and division among camps that causes separation. तो एक तरीके से इन्होंने italy को डायरेक्टली टारगेट नहीं किया, लेकिन ऑब्वियसली इमीडिएटली नेक्स्ट जब ये स्टेटमेंट दिया गया था तो ये अंडरस्टूड था कि ये italy के लिए ही स्टेटमेंट को दिया गया है। अब एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि जो रास्ता है वो India Middle East Europe corridor के लिए कंप्लीटली ओपन अप हो चुका है। जो लोग I M E C के बारे में नहीं जानते, ब्रीफली बता दूं, ये वाला जो कॉरिडोर का प्रस्ताव था ये दोस्तों रिसेंटली जी ट्वेंटी वाली जो मीटिंग हुई थी उसमें सामने रखा गया था। जो नई दिल्ली में जी ट्वेंटी का फाइनल कॉन्फ्रेंस हुआ था वहाँ पे I M E C को प्रपोज किया गया था, जिसमें कि दो कॉरिडोर्स का प्रस्ताव सामने रखा गया था। एक होगा ईस्टर्न कॉरिडोर, एक होगा नॉर्दर्न कॉरिडोर। जो तो ईस्टर्न कॉरिडोर की बात है वो तो बेसिकली कनेक्ट करेगा मुंबई से लेकर के आपके मिडल ईस्ट के इलाके को, मतलब कि ये वाला जो पार्ट है ये एक तरीके से ईस्टर्न कॉरिडोर होगा। और उसके बाद जो नॉर्दर्न कॉरिडोर है ये बेसिकली गल्फ को कनेक्ट करेगा यूरोप के साथ। तो ये आप आगे देख पाएंगे, this is the northern corridor जो कि गल्फ को कनेक्ट कर रहा है यूरोप के साथ। ऑब्वियसली इसमें जो ये बीच वाला पार्ट है यहाँ पर आपको बहुत सारी रेलवे लाइंस और अलग-अलग चीज़ों की कनेक्टिविटी देखने को मिलेगी, जिससे कि जो कनेक्टिविटी है वो सीमलेस बन जाएगी। सो दी आईमेक कॉरिडोर, इसमें एक इलेक्ट्रिसिटी केबल भी इंक्लूड करी गई है, hydrogen pipeline, high speed data cable, ये सब चीज़ें भी हैं जो कि इसके अंदर इंक्लूड करी गई हैं। इनफैक्ट एमओयू के तहत ये भी कहा गया है कि जब जो रेलवे लाइन है जो कि गल्फ के अंदर से जाएगी, जब वो कंप्लीट हो जाएगी it would provide a reliable and cost effective cross border ship to rail transit network to supplement the existing maritime and the road transport routes. तो क्लियरली ये मुंबई से लेकर के यहाँ तक का रास्ता शिप से कवर होगा, उसके बाद हाइफा इजराइल से लेकर ग्रीस तक का रास्ता भी शिप से कवर होगा, और जो बीच वाला रास्ता है ये ऑटोमेटिकली रेलवेज के थ्रू कवर किया जाएगा। इसीलिए कहा जा रहा है कि ये शिप टू रेल वाला आपका एक ऐसा नेटवर्क बनाया जाएगा जिसके माध्यम से डायरेक्टली India और यूरोप को कनेक्ट करवा दिया जाएगा। इनफैक्ट ये वाला जो प्रपोजल सामने रखा गया था, अमेरिका ने भी इसकी जम के तारीफ करी थी, जबकि अमेरिका डायरेक्टली इस इनिशिएटिव का हिस्सा नहीं है, लेकिन अमेरिका भी इसका एक सिग्नेटरी देखने को मिलता है। वाइल मिस्टर मोदी सजेस्टेड कि कॉरिडोर जो है it promises to be a beacon of cooperation innovation, Mister Biden referred to it as the real big deal. And उसके साथ इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ने भी ये कहा, बल्कि उनकी कंट्री तो इसका हिस्सा है भी, उन्होंने कहा कि link would help realise a multi year vision which will change the face of the Middle East, Israel, and it will also affect the entire world. So obviously यहाँ पे बड़े-बड़े देश हैं, अलग-अलग देश हैं जिन्होंने खुलकर के इसको यहाँ पे welcome किया। नाउ सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे क्या है कि यूरोप खुद भी ऑल्टरनेटिव्स को ढूंढ रहा था, because Europe भी आज की बात नहीं है, काफ़ी लंबे टाइम से, स्पेशली सिंस कोविड नाइन्टीन, यूरोप चाइना के ऑल्टरनेटिव्स को ढूंढ ही रहा था। और रिसेंटली भी यूरोप ने कहा कि हमें भी BRI को टक्कर देने के लिए एक करारा कोई ऑल्टरनेटिव चाहिए जिसमें कि आईमेक जो है वो हमारी जो नीड्स हैं उसको पूरा करता है। सो, यहाँ पे India की तरफ से सप्लाई है, यूरोप की तरफ से डिमांड है, दोनों मीट होती हैं, तो इसीलिए जो रास्ता है वो आईमेक कॉरिडोर के लिए कंप्लीटली क्लियर हो चुका है, जिससे कि हम लोग चाइना को बड़े अच्छे तरीके से काउंटर कर सकते हैं। लेकिन this is obviously very easier said than done, because यहाँ पे चैलेंजेस भी आएंगे। आपको एक चैलेंज बताता हूँ, वो क्या है। चाइना जो है वो यूरोप में आज से उसकी प्रेजेंस नहीं है, चाइना की यूरोप में प्रेजेंस पिछले 20 सालों से है, लेकिन India अपनी एंट्री रिसेंटली उसने करनी शुरू करी है। सो चाइना की क्योंकि प्रेजेंस बहुत लंबे सालों से चलती आ रही है, तो वहाँ पर क्या है कि चाइना के द्वारा बहुत बड़ा निवेश ऑलरेडी किया जा चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑलमोस्ट 10 बिलियन डॉलर का निवेश चाइना के द्वारा दोस्तों किया जा चुका है। ये आपके सामने फोटो भी दिखा रहा हूं जिसमें बेसिकली ये दिखता है कि यूरोप में इतने सारे बंदरगाह हैं जिसमें कि चाइना के पास अलग-अलग हिस्सेदारियां देखने को मिलती हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये वाला जो पोर्ट है, पोर्ट नंबर 9, इसको ध्यान से देखिए, ये ग्रीस में आपको देखने को मिलता है जिसका नाम है Piraeus. I hope I am pronouncing it currently, uh, correctly. जो पिरायुस जैसे पोर्ट्स हैं यहाँ पर 100% हिस्सेदारी आपको चाइना के पास देखने को मिलती है। सो ये बड़ा मुश्किल होगा because even जो हम लोग कॉरिडोर को प्लान कर रहे हैं इसमें India ने जो यहाँ पे सोचा है एंट्री पॉइंट वो पिरायुस को ही सोचा है। कंसिडरिंग कि चाइना के पास वहाँ पे 100% की हिस्सेदारी है, it will not be easy because वहाँ पर उस कंट्री को बोलना पड़ेगा कि चाइना को निकालना पड़ेगा, तब जाकर के India को एंट्री मिल पाएगी।
इसका एक और केस इन पॉइंट आपको बताता हूं कि चाइना की जो प्रेजेंस है वो इस पूरे इलाके में कितनी ज़्यादा है। I am sure आपने हाइफा पोर्ट के बारे में सुना होगा जो कि इसराइल का पोर्ट है, और ये भी मालूम होगा आपको कि उसमें india का जो अदानी ग्रुप है उसके द्वारा मेजॉरिटी स्टेक आज से डेढ़ दो साल पहले ही ले लिया गया था। इंटरेस्टिंगली हाइफा पोर्ट के जस्ट बगल में इस फोटो को ध्यान से देखिए, ये दोस्तों हाइफा पोर्ट है, थोड़ा सा बीच में ये पानी का एरिया आता है, ये हाइफा का बे पोर्ट है। और आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि हाइफा के बे पोर्ट में जो मेजॉरिटी ओनरशिप है वो, सॉरी not majority ownership, वो यहाँ पर जो उनका ऑपरेटर है वो चाइनीज कंपनी, चाइना की जो शंघाई इंटरनेशनल पोर्ट्स ग्रुप की कंपनी है उसके पास देखने को मिलती है। सो, कहने का मतलब बेसिकली ये है कि चाइना के पास यहाँ पर उसकी जो प्रेजेंस है ये बहुत ही बड़ी है। It is a very huge presence, उसको तोड़ना इतना आसान नहीं होगा because even though India entry तो ले रहा है, लेकिन चाइना की ये एक तरीके से इनकम्बेंसी कह लीजिए या उसकी एग्जिस्टिंग प्रेजेंस कह लीजिए, उसको तोड़ना आसान नहीं होगा। देखते हैं क्या होता है, आपकी इसको लेकर क्या राय है हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। Before I end the video बताना चाहूँगा कि हमारा जो आईमेक कॉरिडोर जो हमने प्रस्तावित किया है उसमें कौन से कौन से पोर्ट्स को कनेक्ट करने की बात करी है, वो इन्फॉर्मेशन भी मैंने आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल करवा दी है। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.